आशा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे और आपकी स्टडी भी अच्छी चल रही होगी। हमारी एक General Science की सीरीज चल रही थी जिसका नाम था मिशन रेलवे, और उसी को आज हम कंटिन्यू करते हुए आगे बढ़ेंगे। कल मैं आपको क्लास नहीं दे पाया था कुछ कारणवश, क्योंकि मैं कहीं बिजी था, इस करके आपको क्लास नहीं दे पाया, उसके लिए आपसे क्षमा प्रार्थी हूँ। बट हमारी कोशिश यही रहेगी कि हम आपको डेली में ये पंद्रह क्वेश्चनों की एक सीरीज़ दूँ और इसको हम कंटिन्यू रखें और हमारा जो मिशन रेलवे उस पर हम कामयाब होएं। तो चलो क्लास को स्टार्ट करते हैं। और ये हमारे जो General Science की कोई सीरीज है जिसमें Physics, Chemistry और बायो सबके ही क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे, जो कि हर एक आपका कंपटीशन एग्जाम है उसमें आपको देखने को मिलते हैं। तो हमारा क्वेश्चन आज का, लुढ़कती हुई गेंद कुछ कुछ दूर लुढ़कने के बाद स्वयं रुक जाती है, किसके कारण होता है ये? आपको पता है हम किसी भी वस्तु को जब फेंकते हैं या लुढ़काते हैं, कोई गेंद है या कोई और वस्तु है, तो कुछ देर बाद क्या है वो अपने आप रुक जाती है। एक टाइम के बाद उसकी स्पीड धीरे धीरे कम होती है और उसके एक ऐसा पॉइंट आता है वो जहाँ पे जाके रुक जाती है। तो वो किसके कारण होता है? घर्षण बल के कारण होता है, गुरुत्वाकर्षण बल के कारण होता है, जड़त्व के कारण होता है, या इनमें से कोई नहीं है। तो इसका जो मेन रीजन है, जब हम किसी वस्तु को फेंकते हैं या लुढ़काते हैं, जब एक टाइम के बाद वो रुक जाती है, उसकी गति धीरे हो जाती है, बंद हो जाती है चलना, तो उसका मेन कारण है उसका घर्षण बल। घर्षण बल के कारण वो आगे नहीं जा पाती। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, संगमरमर होता है या मार्बल है, ये किसका रूप है? शेल का है, नेश का है, चूना पत्थर है या बलुआ पत्थर है? तो ये बहुत आसान क्वेश्चन है, आपको पता है मार्बल या संगमरमर किसका रूप होता है? लाइमस्टोन का रूप होता है। किसका? चूना पत्थर का रूप होता है संगमरमर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, शहरों में तालाब का पानी शुद्ध करने के लिए कौन सी गैस का प्रयोग किया जाता है? शहरों की बात हो या कोई कहीं भी भी हो, जब बात होगी कि पानी को शुद्ध करना है, पानी को साफ करना है, आप जब फिल्टर का या आरओ का पानी मंगवाते हो बाहर से मार्केट से, वो पानी बहुत हमें साफ दिखाई देता है, एक तरह से नीला नीला दिखता है, बिल्कुल क्लीन दिखता है, चाहे अपना चेहरा देख लो उसमें शीशे की तरह साफ दिखता है। वो उसका क्या कारण है, उसमें कौन सी गैस मिलाते हैं और वो उसके कारण ठंडा भी रहता है। तो उसका मेन कारण है, कौन सी गैस है? सल्फर डाइऑक्साइड है, क्लोरीन है या नाइट्रोजन है, अमोनिया है। इनका इसका सही आंसर क्या होगा? क्लोरीन गैस जब मिक्स करते हैं, सी एल टू गैस हम मिक्स करते हैं, तो पानी हमेशा शुद्ध दिखाई देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, लोहे में जंग लगने का मुख्य कारण क्या है? लोहे पे जंग लगने का हर एक क्वेश्चन लगातार हमारी हर क्लास में आ रहा है, पिछली तीन क्लासों में से कंटिन्यू हो रहा है, चौथी क्लास है इसमें भी आया है। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लोहे पे जंग लगने के कारण इसकी इक्वेशन आ सकती है, कुछ और भी आ सकता है, थ्योरी भी आ सकती है, कैसा भी क्वेश्चन आ सकता है, हर एग्जाम में आता है क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है। तो इसके अलग अलग तरह के क्वेश्चन बनते हैं। तो इसमें पूछा है लोहे पे जंग लगने का मुख्य कारण ऑक्सीजन है, हाइड्रोजन है, नाइट्रोजन है, नियोन है। तो आपको पता है जब लोहा खुले ही अवस्था में होता है, कहीं बाहर छोड़ा जाता है तो वह ऑक्सीजन के संपर्क में आता है तो उसमें क्या होता है, वो उस पर जंग लग जाता है। तो सही आंसर होगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, कुपोषण से सबसे अधिक किसकी कमी होती है? कोई भी व्यक्ति या कोई पशु या कोई भी है सजीव, उसको कुपोषण का शिकार कब होता है? उसके शरीर में किस चीज़ की कमी आने पर वो कुपोषित हो जाता है? Vitamin A, carbohydrate, vitamin C या प्रोटीन। तो सही आंसर हो जाएगा इसका प्रोटीन। प्रोटीन की कमी से कुपोषित हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, रोबोट क्या है? तो रोबोट आपको पता है क्या है, एक तरह का इंसान की तरह ही वर्क करता है। इंसान जब उसको इंस्ट्रक्शन देता है, उसको निर्देश देता है तो वो काम करता है। एक तरह की मशीन होती है। तो क्या है, एक प्रकार का रॉकेट है, एक बम है, मनुष्य से मिलता जुलता यंत्र है जो आदेशानुसार कार्य करता है, अफ्रीका के जंगलों में मिलने वाला एक जानवर है। तो रोबोट को मैंने बताया कि कैसा है, एक तरह की मशीन है और मनुष्य के आदेश देने पे या उसको इंस्ट्रक्शन देने पे ही काम करता है। तो उसका सही आंसर क्या हो जाएगा, सी, मनुष्य से मिलता जुलता एक यंत्र है जो आदेशानुसार कार्य करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, दो समांतर दर्पणों के बीच प्रतिबिंब बनता है। दो समांतर दर्पण रखे हैं, उनके बीच का जो प्रतिबिंब के कितने बनते हैं? दो बनते हैं, चार बनते हैं, आठ बनते हैं या इन्फिनिटी या अनंत बनते हैं। कितने बनते हैं? तो उनमें अनंत दर्प प्रतिबिंब बनते हैं, इन्फिनिटी बनते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, काफी इंटरेस्टिंग है। जब कोई जहाज नदी में से समुद्र में प्रवेश करता है, कोई जहाज जब नदी में से समुद्र में प्रवेश करता है तो ऊपर उठ जाता है, नीचे धंस जाता है, उसके जल उसके स्तर में कोई बदलाव नहीं आता या उपरोक्त सभी। जब कोई जहाज नदी में से समुद्र में प्रवेश करेगा तो आपको पता है समुद्र काफ़ी लंबा चौड़ा फैला होता है, उसका में पानी ज़्यादा होता है, तो उस वो जहाज कहाँ थोड़ा ऊपर उठा हुआ हमें प्रतीत होगा, ऊपर उठ जाता है जहाज, क्या होता है, ऊपर उठ जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, पृथ्वी पर कोई गतिशील पिंड विराम अवस्था की अवस्था में निम्न के किसके कारण आता है? आपको पता है पृथ्वी पे कोई भी चीज़ हम फेंकते हैं तो वो क्या गति करती है, या साइकिल चलाना हो गया, बाइक चलाना, कुछ भी व्हीकल चल रहा है या कोई चीज़ को हम लुढ़का रहे हैं, वो एक टाइम तो चलती है जिस पे फोर्स लगता है, उसके बाद क्या होता है हम फोर्स हटा लेते हैं और धीरे धीरे वो एक विराम अवस्था में आ जाता है, गतिशील उसकी कम हो जाती है गति। तो किसके कारण होता है? सीधा सा बात है, फ्रिक्शन के कारण, घर्षण के कारण यह सब कम होता है। तो इसमें देखो क्या बताया, जड़त्वीय नियम, घर्षण बल, संवेग संरक्षण का नियम, गुरुत्वाकर्षण बल का नियम। तो सही आंसर क्या हो जाएगा, घर्षण बल का नियम के कारण वो विराम अवस्था में आ जाती है।
क्या कारण है गेंद किसी ऊंचे स्थान पर अधिक उछलती है? आपने नोटिस किया होगा गेंद को कभी ऊंचे स्थान पर उछाला जाता है तो वो ज़्यादा उछलती है, इसका क्या कारण है? इसका मेन कारण यही होता है कि वहाँ क्या डिपेंड करता है, गुरुत्वाकर्षण बल होता है ना हमारा ग्रेविटी, जैसे जैसे हम ऊपर जाएंगे तो गुरुत्वाकर्षण बल भी कम होता है, तो वो इस पर डिपेंड करता है। तो नेक्स्ट सही आंसर देखते हैं क्या होगा, क्योंकि ऊंचे स्थानों पर मैदानों की अपेक्षा वायु दाब अधिक होता है, क्योंकि ऊंचे स्थानों पर वायुमंडल विरल होने के कारण गेंद को कम प्रतिरोध का सामना करना पड़ता है, ये भी नहीं है, क्योंकि ऊंचे स्थानों पर गुरुत्वाकर्षण बल कम होता है, ये सही आंसर है। और क्योंकि ऊंचे स्थानों वायुमंडल शुद्ध होता है, ये भी नहीं। तो आंसर क्या हो जाएगा, सी, ऊंचे स्थानों पे क्या होता है, गुरुत्वाकर्षण बल कम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। मात्रा के साथ निम्नलिखित में से कौन सा भौतिक गुण परिवर्तित नहीं होता? कौन सी फिजिकल क्वांटिटी है या कौन सा फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक है जो मात्रा के साथ उसमें क्वांटिटी चेंज करने के साथ वो उसमें चेंज नहीं आएगी? आपको पता है किसी वस्तु में ऐड या सब्सट्रैक्ट करेंगे, किसी चीज़ को उसमें मिलाएंगे या घटाएंगे तो क्या होगा, आयतन, आयतन द्रव्यमान भार घनत्व, तो किसमें परिवर्तन नहीं होगा? आयतन में परिवर्तन होगा, सही बात है। द्रव्यमान अगर चीज़ में कोई निकालेंगे तो कम होगी, अगर ऐड करेंगे ज़्यादा परिवर्तन होगा। भार तो में तो परिवर्तन हो ही होएगा। घनत्व डेंसिटी पे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, तो सही आंसर क्या हो जाएगा, डी। डेंसिटी पे कोई आंसर नहीं, सॉरी फर्क नहीं पड़ेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, जब सूर्य की किरणें किसी प्रिज्म में से होकर गुजरती है तो बताइए निम्नलिखित में कौन से रंग का प्रवर्त अपवर्तन सबसे अधिक होता है? आपको पता है जब सूर्य की किरणें किसी प्रिज्म में से निकाला जाता है तो उसका कलर चेंज हो जाता है, और वो कलर कौन सा होता है, नीला, लाल, नारंगी, हरा। तो सही आंसर क्या हो जाएगा, उसका रंग क्या हो जाता है, नीला। क्या होता है, नीला। अगर आपने नहीं किया तो एक बार करके कभी देख लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करूं, मेक नंबर किससे संबंधित है? मेक पता है आपको ध्वनि से रिलेटेड होता है, ध्वनि की गति हो गई, सॉरी वायु की गति हो गई, वायु की गति हो गई, इनसे रिलेटेड होता है। तो ध्वनि की गति, जलयान की गति, अंतरिक्षयान की गति या हवाई जहाज की गति, तो क्या होता है, हवाई जहाज की गति होती है, या जो रॉकेट बनाए जाते हैं हमारे या जो मिसाइलें बनाई जाती है उनकी भी गति किस में आती है, मेक में आती है। उसकी स्पीड बताया जाता है कितना मेक है, दो मेक, पाँच मेक, दस मेक, ऐसे, ठीक है। तो मेक किससे है, हवाई जहाज की गति से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, जब कोई मनुष्य अंधेरे रोशनी से अंधेरे कमरे में घुसता है तो उसे कुछ समय कुछ नहीं दिखाई देता, उसके बाद उसे दिखाई देना आरंभ होता है। ऐसा क्यों होता है? आप कभी क्या करते हो, जब बाहर से आते हो और अंधेरे कमरे में घुस जाते हो, उस कमरे की लाइट बंद होती है, अंधेरा होता है, तो कुछ देर के लिए हमें पाँच दस सेकंड के लिए वहाँ कुछ भी नहीं दिखता और हमारी आंखें बिल्कुल ब्लैक सी हो जाती है, हमें दिखता नहीं है। उसके बाद धीरे धीरे हमें दिखना स्टार्ट होता है। ऐसा क्यों होता है, क्या कारण है, इसके पीछे क्या साइंस है? तो उसकी आंखों की आई सिकुड़ती है, उसकी आंखों की आइरिस फैलती है, उसकी आंखों के लेंस और रेटिना की दूरी बढ़ती है, उसकी आंखों के लेंस की लंबाई बढ़ती है। तो इसका मेन कारण क्या होता है, उसकी आंखों की आइरिस क्या है, सिकुड़ जाती है। क्या होती है, आंखों की आइरिस क्या होती है, सिकुड़ जाती है, तब ये सब ऐसा होता है। और आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन क्या है, बिजली के हीटरों में नाइक्रोम धातु का तत्व उपयोग में लाया जाता है, ऐसा क्यों? इसकी प्रतिरोधकता अधिक होती है, इसका गलनांक अधिक होता है, इसमें अधिक शक्तिशाली विद्युत धारा प्रवाहित की जाती है, उपरोक्त सभी कारणों का। आपको पता है जो हमारे हीटर होते हैं, जो लाइट वाले, बिजली वाले, उनमें क्या एक स्प्रिंग जैसे वायर लगे होते हैं, वो क्या होते हैं, नाइक्रोम के होते हैं। वो क्यों लगाते हैं? मेन कारण ये है लगाने का, उनका एक तो प्रतिरोधकता अधिक होगी, दूसरा उसका गलनांक, हाई वोल्टेज जाने पे भी, हाई सप्लाई जाने पे भी वो जल्दी से गलेंगे नहीं, वो टेम्परेचर को सहन कर सकते हैं। दूसरा उसकी विद्युत धारा भी उसमें अधिक प्रवाहित की जा सकती है, अधिक शक्तिशाली होती है। इन सभी कारणों के कारण क्या नाइक्रोम के वायर विद्युत हीटर में लगाए जाते हैं। तो ये हमारे आज के पंद्रह क्वेश्चन की सीरीज थी जो कि यहाँ पे कंप्लीट होते हैं। आज तक हमारे साठ क्वेश्चन हो गए। तो इसी तरह की मेरे साथ जुड़े रहे, डेली पंद्रह क्वेश्चन करेंगे जो कि हमारे रेलवे के एग्जाम के लिए, हर किसी एग्जाम के लिए, गवर्नमेंट एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हुआ होने वाले हैं। और आप हमारा व्हाट्सएप और टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, धन्यवाद।